हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. Virgos, आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है जस्टिस। और देखिए जस्टिस के कार्ड को लिटरली देखें तो न्याय की बात करता है, जस्टिस की बात करता है, फेयर एनर्जीज की बात करता है। और कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप जो भी इनजस्टिस है, अनफेयर एनर्जीज हैं, वो किसी भी सूरत में नहीं बर्दाश्त करेंगे। और देखिए डीपर लेवल के लिए कंट्रोलिंग का कार्ड कहता है यहाँ तो पीछे आपके Partner थोड़े से कंट्रोलिंग हो रहे थे और कहीं अब you know October starting में आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप ना अब दिल से उतना ज़्यादा चीज़ों को नहीं डील करेंगे, आप थोड़ा सा लॉजिकली भी चीज़ों को डील करेंगे। फिर से मैं कहूँगी जो फेयर है, जो सही है, उसी के हिसाब से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और अगर आपकी ऐसी एनर्जीज थी तो आप इस चीज़ को करेक्ट करना चाह रहे हैं। और देखिए मन ही मन के लिए यहाँ पे प्रॉपर डेट हैंग आउट के कार्ड्स कहते हैं। आप अपने Partner के साथ एक प्रॉपर डेट पे जाना चाह रहे हैं, उनके साथ ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं, उनके साथ हैंग आउट करना चाह रहे हैं, उनसे ज़्यादा मिलना चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए द लवर्स रिवर्स का कार्ड कहता है अपनी तरफ से या तो आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं या फिर अपनी तरफ से आप एक दूरी मेंटेन कर रहे हैं। अब देखिए लवर्स का कार्ड भी कहीं बहुत पैशनेट एनर्जीज की बात करता है, सोलमेट Twin flame वाली एनर्जीज की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप अपने Partner के लिए महसूस तो कर रहे हैं, लेकिन फिर से कहूँगी एक दूरी, एक डिस्टेंस अपनी तरफ से बना रहे हैं। कुछ चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही हैं, फ्रस्ट्रेट कर रही हैं, आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, लेकिन आप बहुत लविंगली, बहुत कंपैशनेटली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। आप अपने गुस्से को, फ्रस्ट्रेशन को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। इनफैक्ट बहुत लविंगली आप इस गुस्से वाली एनर्जीज़ को चैनलाइज करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखते हैं वर्गोस के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं।
देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं courting and six of pentacles, और ये कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपसे ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, बातचीत करना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए इसके ऊपर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो हो सकता है कि इसी चीज़ को लेकर आपको बहुत ज़्यादा कन्विंस कर रहे हैं। लिटरली हो सकता है कि कुछ वर्गोस के Partner बैक कर रहे हैं, भीख मांग रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड एक्चुअली में गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज की बात करता है, यानी कि वो एक आदान प्रदान फीलिंग्स का, इमोशंस का या फिर बातचीत का आपसे रखना चाह रहे हैं। वो आपके साथ फिर से मैं कहूँगी कनेक्शन रखना चाह रहे हैं, इस कनेक्शन को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। और अगेन कुछ के लिए हो सकता है कि वो लिटरली भीख मांग रहे हैं, आपसे बैक कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जनरली you know आपको ज़्यादा कन्विंस कर रहे हैं, आपको ज़्यादा परस्यू कर रहे हैं। और मिड अक्टूबर के लिए लव बॉम्बिंग एंड जजमेंट के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत ज़्यादा अपनी फीलिंग्स को लेकर वोकल हो रहे हैं, यानी कि बहुत एक्सप्रेस कर रहे हैं जो भी उनके मन में आ रहा है, जो भी वो फील कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे लव बॉम्बिंग का कार्ड है, तो जैसे होता है ना कि फीलिंग्स, इमोशंस, लव, प्यार, मोहब्बत की एक बॉम्बिंग, एक बरसात वो करते हुए दिख रहे हैं। पुरानी चीज़ें जो भी you know आप दोनों को बॉदर कर रही थी या फिर जिसकी वजह से इश्यूज मसले रह रहे थे, उनको एंड करके आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि आपको लिटरली कहें कि भाई पुरानी चीज़ों को ख़त्म करते हैं, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करते हैं, एक नई बिगनिंग करते हैं। लेकिन एंड अक्टूबर के लिए eight of swords and bad intentions के कार्ड्स कहते हैं कि थोड़ा सा कंफ्यूज होते हुए दिख रहे हैं, एक हेल्पलेस होपलेस वाली फीलिंग में रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, क्लियरली चीज़ों को देख नहीं पा रहे हैं। अब देखिए आपके Partner की एनर्जीज़ के साथ अगर मैं आपकी एनर्जीज़ मैच करूँ तो हो सकता है अक्टूबर मिड तक आपके Partner बहुत कोशिश कर रहे हैं, अगर कुछ इश्यूज मसले पीछे हुए उनको रिजॉल्व करने की, अगर किसी भी लेवल पे दूरी आई तो उसको ख़त्म करने के लिए, रिकनसाइल करने के लिए। लेकिन अगर मैं आपकी एनर्जीज देखूं वर्गोज, आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप बहुत राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। आप अपनी तरफ से उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप अपनी फीलिंग्स को हो सकता है उतना नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, और इसी की वजह से एंड अक्टूबर में वो थोड़े से हताश, थोड़े से मायूस होते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा सा उनको ऐसे लग सकता है कि भाई वो ही करते जा रहे हैं और उनके अकेले करने से कुछ होगा नहीं, तो बंधा हुआ भी महसूस कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए बैड इंटेंशंस का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो देखिए जो भी वो प्यार की बरसात कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा अपना लव एक्सप्रेस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको किसी भी चीज़ के लिए कन्विंस कर रहे हैं, उनके इंटेंशंस इन्हीं सब फीलिंग्स इमोशंस के पीछे बहुत ठीक नहीं हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे बैड इंटेंशंस का कार्ड है, या फिर आपकी तरफ से उस तरीके का रिस्पांस नहीं मिल रहा तो उनको ऐसे लग रहा है कि भाई पता नहीं आप इस Relationship को आगे बढ़ाना चाहते हैं, नहीं बढ़ाना चाहते हैं, आपके इंटेंशंस ठीक हैं उनके लिए और इस Relationship के लिए या नहीं। तो इस तरीके की एक सोच, एक एनर्जीज उनकी रहती हुई दिख रही हैं। फिर से इस पॉइंट को क्लियर कर दूं, या तो उनके इंटेंशंस ठीक नहीं हैं, यानी कि सरफेस लेवल के लिए बहुत प्यार मोहब्बत एक्सप्रेस कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन वो कुछ और सोच रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि भाई आपकी तरफ से वो एक रिस्पांस नहीं मिल रहा, जो भी उनके एक्शन इनिशिएटिव्स हैं उनको ऐसे लग रहा है कि आपके इंटेंशंस शायद उनके लिए इस Relationship के लिए ठीक नहीं हैं। और अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग के लिए यहाँ पर एट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है पीछे हो सकता है आप दोनों के बीच में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एक दूरी आई, छोटे-मोटे इश्यूज मसले रहे और कहीं अक्टूबर स्टार्टिंग में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रिकनसाइल करना चाह रहे हैं, कहीं चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, वापस इस Relationship में आना चाह रहे हैं। अब देखिए पीछे जो भी दूरी आई वो किसी भी लेवल पे आ सकती है। कितनी बारी हम एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं लेकिन मन ही मन डिस्कनेक्ट हो जाते हैं और कहीं you know एक वार्मथ, एक जो अपनापन होता है Relationship में वो नहीं रहता। कितनी बारी you know हम बात नहीं कर रहे होते हैं और you know physical level पे हम कनेक्टेड होते हैं, तो किसी भी लेवल पे दूरी आई, कहीं उस दूरी को आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ख़त्म करना चाह रहे हैं। और देखिए आपके कार्ड्स देखूं वर्गोस तो आपकी वो एनर्जीज नहीं मुझे रहती हुई दिख रही हैं, आपके Partner की ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि हमने बहुत क्लियरली देखा आपके Partner आपको परस्यू कर रहे हैं, कन्विंस कर रहे हैं, लिटरली बैक कर रहे हैं, या you know बहुत ज़्यादा अपना Love, प्यार, मोहब्बत, केयर एक्सप्रेस कर रहे हैं, दिखा रहे हैं, जता रहे हैं। लेकिन देखिए हो सकता है कि आप दोनों वापस आ जाएं या ये आपके Partner का एफर्ट है और आपके जैसे हमने कार्ड्स देखे कि आप उतना ज़्यादा इस चीज़ को पॉजिटिवली नहीं रिस्पॉन्ड कर रहे हैं और इसका एकमात्र रीज़न ये रह सकता है कि पास्ट में जो भी आप दोनों के बीच में हुआ उसकी एसोसिएशन आपकी कहीं गलत हो गई है। यहाँ पे ट्रॉमा बॉन्डिंग का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें ना बहुत ज़्यादा आपके मन में बैठ गई हैं और वो आपको किसी लेवल पे तकलीफ़ दे रही हैं और हो सकता है कि आप भी वर्गोज़ वापस आना चाह रहे हैं या फिर आप दोनों अगर वापस आ भी गए हैं, एक दूसरे से आपने रिकनसाइल कर भी लिया है, तो भी मन ही मन इस बॉन्डिंग को लेकर एक ट्रॉमा, एक तकलीफ़, एक you know किसी भी लेवल पे परेशानी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी लॉजिकल हो रहे हैं और आपके लिए हमने देखा वर्गोस कि आप थोड़ा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर कोई फीमेल है आपकी तरफ से भी हो सकती हैं, आपके Partner की तरफ से भी हो सकती हैं, ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, फ्रेंड, कुलीग, सिस्टर, मदर, उनकी काफ़ी इंटरफेरेंस रहती हुई दिख रही है, उनकी इन्वॉल्वमेंट रहती हुई दिख रही है। और डीपर लेवल के लिए हुकअप का कार्ड कहता है कि कहीं you know physical intimacy या फिर वन नाइट स्टैंड आप दोनों के बीच में या फिर आपके Partner का या आपका किसी और के साथ हो सकता है। और हो सकता है कि बहुत ही कैजुअल तरीके से किसी और के साथ भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कनेक्टेड हैं। जो भी हो, कहीं एंड अक्टूबर के लिए द सन का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे चीज़ें रिजॉल्व हो रही हैं, एक बेटर एनर्जी सरफेस लेवल के लिए, यानी कि ऊपर ही ऊपर रहती हुई दिख रही हैं, ऊपर ही ऊपर you know एक या मैं कहूँगी एक्सटर्नल फ्रंट पे एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट है, लेकिन डीपर लेवल के लिए रनिंग फ्रॉम लव का कार्ड कहता है कि जो भी you know आप दोनों के बीच में पीछे हुआ और अक्टूबर मंथ में जैसे कि हमने देखा कि रिकंसीलिएशन की पॉसिबिलिटी है, आप दोनों के बीच में चीज़ों के रिजॉल्व होने की पॉसिबिलिटी है और कहीं रिजॉल्व हो भी रही हैं, लेकिन मन ही मन उन पास्ट की चीज़ों को आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं निकाल पा रहे हैं। और फिर से कहूँगी वर्गोज़ आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आपके Partner तो देखिए बहुत ज़्यादा ही एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत दिखा रहे हैं। आपकी तरफ से हमने देखा कि एक डिस्टेंस रह रहा है, तो कहीं you know आपके लिए अगेन मैं कहूँगी ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है कि आप प्यार से भाग रहे हैं, इमोशन से भाग रहे हैं, फीलिंग से भाग रहे हैं, या फिर मेंटली पूरी तरीके से प्रिपेयर्ड नहीं हैं, या पास्ट की चीज़ों को अपने माइंड से नहीं निकाल पा रहे हैं। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए अक्टूबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।